आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे इंजेक्शन के बारे में जिनका उपयोग ज़्यादातर किया जाता है। इन इंजेक्शन का क्या उपयोग है, कब इसका उपयोग किया जाता है, वो इस वीडियो में हम बात करेंगे। आपको भी ज़रूर जानना चाहिए इन इंजेक्शन के बारे में, कौन सा इंजेक्शन कब उपयोग किया जाता है। ये पार्ट सेवन हम बनाने जा रहे हैं। चलिए बात करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं बुपिवाकेन इंजेक्शन के बारे में। ये इंजेक्शन लोकल एनेस्थेसिया के लिए उपयोग किया जाता है। अगर शरीर में कोई सर्जरी होती है तो शरीर के किसी भी भाग को, कोई पर्टिकुलर भाग है उसको सुन्न करने के लिए इस बुपिवाकेन इंजेक्शन का यूज किया जाता है। तो ये जो इंजेक्शन है दोस्तों, ये लोकल एनेस्थेटिक ड्रग है और किसी भी सर्जरी करने के लिए, शरीर के किसी भी भाग की सर्जरी करने के लिए, हाथ की, पैर की अगर सर्जरी करते हैं तो उस भाग को सुन्न करने के लिए इस बुपिवाकेन इंजेक्शन का यूज किया जाता है। और ये जो इंजेक्शन है दर्द को कम करता है। जैसे किसी भाग की सर्जरी करते हैं, वहाँ पर दर्द ना हो, उस दर्द को कम करने के लिए, उस दर्द के एहसास को कम करने के लिए ये बुपिवाकेन इंजेक्शन यूज किया जाता है, ताकि वहाँ पर ये जो इंजेक्शन है नर्व को ब्लॉक कर देता है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में, और ये इंजेक्शन है मॉर्फिन इंजेक्शन। मॉर्फिन इंजेक्शन एक ओपोइड इंजेक्शन है। ये जो कि दर्द को कम करेगा, मॉडरेट टू सीवियर पेन, किसी भी प्रकार का दर्द हो, चाहे वो छोटा दर्द हो, बड़े से बड़ा दर्द हो, कैसा भी दर्द हो, उस दर्द को कम करने के लिए इस मॉर्फिन इंजेक्शन का यूज किया जाता है। ये हमारे शरीर में मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र पर काम करता है तथा दर्द को कम करता है। और दोस्तों ये जो इंजेक्शन है मॉर्फिन इंजेक्शन, जिसमें मॉर्फिन है, ये एक नशीली दवाइयों की श्रेणी में आता है, ताकि अगर इसका जो नियमित उपयोग करते हैं तो इसकी वजह से आपको लत लग जाती है और इसकी वजह से मृत्यु भी हो सकती है, डेथ भी हो सकती है। तो आपको कोई भी मेडिसिन या ऐसी जो नशीली दवाइयाँ हैं उनका उपयोग नहीं करना चाहिए। चाहे कोई सी भी मेडिसिन हो, आपको एक बार डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, फिर ही उनका यूज़ करना चाहिए। अब नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में बात करते हैं। यह है नेलोक्सोन इंजेक्शन। ये ओपोइड एंटागोनिस्ट नामक दवाइयों की श्रेणी में आता है। यानी अगर नशीली दवाइयाँ, जैसे कि हमने पहले बात की थी मॉर्फिन इंजेक्शन के बारे में, ये भी एक ओपोइड है, तो ओपोइड एंटागोनिस्ट नामक की दवाइयों की श्रेणी में आता है। ओपोइड की अगर टॉक्सिसिटी हो जाती है शरीर में, तो नशीली दवाइयों की टॉक्सिसिटी की वजह से आदमी की जो है डेथ भी हो सकती है, मृत्यु हो सकती है। तो ओपोइड टॉक्सिसिटी के ट्रीटमेंट में ये नेलोक्सोन इंजेक्शन यूज किया जाता है। ये ओपोइड रिसेप्टर को बंद कर देता है, उनको काम करने से बंद कर देता है, ताकि जो ओपोइड दवाइयाँ होती है, नशीली दवाइयाँ होती हैं, वो अपना इफेक्ट शो नहीं कर पाएगी। तो यहाँ पर देखिए मॉर्फिन सल्फेट इंजेक्शन है। अगर इसका भी अगर टॉक्सिसिटी हो जाती है मॉर्फिन सल्फेट की, तो उसकी टॉक्सिसिटी को कम करने के लिए इस नेलोक्सोन इंजेक्शन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, ये इंजेक्शन है फिनोबार्बिटल इंजेक्शन। फिनोबार्बिटल इंजेक्शन का उपयोग मिर्गी के इलाज में किया जाता है।
अगर किसी को मिर्गी है तो मिर्गी के इलाज में इसका यूज किया जाता है। और अनिंद्रा यानी नींद नहीं आती है, मिर्गी के दौरे आते हैं और उसकी वजह से जो पेशेंट है वो डिस्टर्ब हो जाता है, उसको नींद नहीं आती है, तो उस पेशेंट को शांत करने के लिए मिर्गी के इलाज में इस फिनोबार्बिटल इंजेक्शन का यूज किया जाता है। जैसे कि अचानक से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी बढ़ जाती है ब्रेन में, सिर में इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी बढ़ जाती है और सीजर आने लगते हैं, मिर्गी के दौरे आने लगते हैं, तो उस मिर्गी के दौरे के आ, मिर्गी के जो दौरे हैं उनको कम करने के लिए इस फिनोबार्बिटल इंजेक्शन का यूज किया जाता है। अब बात करते हैं मे, मेजोलम इंजेक्शन के बारे में। मेजोलम इंजेक्शन एक सेडेटिव इंजेक्शन है, यानी ये पेशेंट को शांत करेगा और ये जो इंजेक्शन है जांच या कोई प्रोसीजर होती है उसके दौरान पेशेंट को अर्ध बेहोश यानी आधा बेहोश करने के लिए इस मेजोलम इंजेक्शन का यूज किया जाता है। जैसे कोई सर्जरी वगैरह होती है छोटी मोटी, तो पेशेंट को बेहोश करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और एंजाइटी तथा मांसपेशियों में तनाव से राहत दिलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कोई पेशेंट ऐसा है जिसको एंजाइटी है, चिंता सताती रहती है, तो एंजाइटी के ट्रीटमेंट में ये मेजोलम इंजेक्शन काम आता है। और कोई मामूली सर्जरी होती है या डेंटल प्रक्रिया होती है तब ये मेजोलम इंजेक्शन यूज किया जाता है ताकि जो पेशेंट है वो आधा बेहोश हो जाए, उसको एंजाइटी ना हो या उसको चिंता ना सताए किसी भी तरह की। इसके बाद बात करते हैं जो नेक्स्ट इंजेक्शन है वो है एटेरेक्स इंजेक्शन। एटेरेक्स इंजेक्शन एक एंटीहिस्टामिनिक इंजेक्शन है। तो ये जो इंजेक्शन है शरीर में त्वचा पर अगर खुजली होने लगती है, सूजन आ जाती है या हिस्टामिन की वजह से त्वचा में सूजन, खुजली या रैशेस होने लगते हैं तो इसका उपयोग किया जाता है। और कोई चिंता सताती रहती है जैसे कि सर्जरी के बाद और पहले पेशेंट को आराम दिलाने के लिए, क्योंकि कोई सर्जरी वगैरह होती तो पेशेंट को चिंता रहती है, एंजाइटी होने लगती है कि क्या होगा उसके साथ, तो उस चिंता से मुक्ति दिलाने के लिए इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है। और शॉर्ट टर्म चिंता जिसमें कि ब्रेन की एक्टिविटी को ये कम करेगा ताकि पेशेंट को नींद आ जाएगी और नींद आने जैसा उसको महसूस होगा और उसकी चिंता जो है वो ख़त्म हो जाएगी, तो उसके लिए इस एटेरेक्स इंजेक्शन का यूज किया जाता है। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ आप कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। इसलिए कोई भी मेडिसिन यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें या फार्मासिस्ट से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.